Hello and welcome back friends, आप देख रहे हैं Study Moment YouTube channel. आज इस वीडियो में बात करेंगे दो मई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनते हैं उसके बारे में, साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रह सकता है। सो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक टेस्ट के तौर पे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, और आज का टेस्ट वाले क्वेश्चन का डिस्कस कल वाले वीडियो में कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली सुबह में करंट अफेयर्स का वीडियो अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम मिलता रहे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पर भी आप जाकर सर्च कर सकते हैं Study Moment और वहां से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले। वहां पे आपको हर रोज़ सुबह में करंट अफेयर्स का पीडीएफ और जितने भी एक्स्ट्रा वीडियो आती है उसका इंपॉर्टेंट पीडीएफ वहां पे टाइम टू टाइम डाला जाता है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं, यानी कल वाले वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था इसका आंसर कई सारे स्टूडेंट ने सही बताए थे। प्रत्येक वर्ष तेईस अप्रैल को किस राज्य में खोंगजोम दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मणिपुर। बात करते हैं मणिपुर की राजधानी के बारे में, तो मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, एन बीरेन सिंह। बात करते हैं यहाँ के गवर्नर के बारे में, यानी राज्यपाल के बारे में, तो राज्यपाल हैं प्रोफेसर जगदीश मुखी, प्रोफेसर जगदीश मुखी। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन आज का क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आज का क्वेश्चन है, दो हज़ार इक्कीस में प्रस्तावित विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप की मेजबानी भारत की जगह किस देश को दिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सर्बिया को। देखिए, मेजबानी भारत ही करता, लेकिन सर्बिया देश को सौंप दिया गया है विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप की मेजबानी करने के लिए, क्योंकि भारतीय फेडरेशन मेजबानी राशि अदा करने में असफल रहा है, इसलिए ऐसा किया गया है। ठीक है, बात करते हैं सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड। बात करते हैं यहाँ के राष्ट्रपति के बारे में, तो अलेक्जेंडर वुसिस है, अलेक्जेंडर वुसिस है, अलेक्जेंडर वुसिस है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, आईसीसी ने टी टेन लीग में एक फ्रेंचाइजी के मालिक दीपक अग्रवाल पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक साल का प्रतिबंध लगा दिया है। ठीक है, एक फ्रेंचाइजी के मालिक दीपक अग्रवाल पर कितने साल का, तो एक साल का प्रतिबंध लगा दिया है। वे संयुक्त अरब अमीरात में दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार अठारह में हुई टी टेन लीग में एक फ्रेंचाइजी के मालिक थे। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा कहाँ पे, तो संयुक्त अरब अमीरात में। कब? तो 2018 में। क्वेश्चन नंबर थ्री पे चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, प्रसिद्ध बैंकर सुरेश एन पटेल ने किस आयोग में सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केंद्रीय सतर्कता आयोग में शपथ ग्रहण की है। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। इस समारोह में सतर्कता आयुक्त शरद कुमार तथा आयोग के सचिव और अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चार है, अमेरिकी सरकार ने किस कंपनी की पांच फॉरेन साइटों को ब्लैकलिस्ट कर दिया है? पांच फॉरेन यानी अन्य, अमेरिका को छोड़कर अन्य, तो यानी पांच फॉरेन साइटों को ब्लैकलिस्ट कर दिया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमेजन की पांच फॉरेन साइटों को ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है। ये पांच देश कौन सा है? ये पांच देश कौन सा है? तो एक है यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, एक है जर्मनी, एक है फ्रांस, और एक है अपना देश इंडिया, और एक है कनाडा। ठीक है, ये पांच देश में पांच देश में अमेजन की साइट को ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है। ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि ई कॉमर्स साइट अमेजन पर अमेरिकी प्रशासन ने नकली और पायरेटेड प्रोडक्ट्स की बिक्री करने का आरोप लगाया है। नकली और पायरेटेड, ठीक है ना, नकली और पायरेटेड प्रोडक्ट्स की बिक्री का आरोप लगाया है अमेरिकी प्रशासन ने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है अपना, एनआईपी। एनआईपी कहने का मतलब है, एनआईपी टास्क, एनआईपी कहने का मतलब है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइप। एनआईपी का फुल फॉर्म हो, होता है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। ठीक है, एनआईपी टास्क फोर्स ने अंतिम रिपोर्ट में अगले कितने वर्ष में 111 लाख करोड़ रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष तक। कितना? पाँच वर्ष तक 111 लाख करोड़ रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश करने की घोषणा की है। पिछले वर्ष इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश 102 लाख करोड़, पिछले वर्ष इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश 102 लाख करोड़ रुपए का था। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, केंद्र सरकार के कितने हजार करोड़ के सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, केंद्र सरकार के कितने हजार करोड़ के सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पर स्टे लगाने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीस हजार करोड़। इसका सही आंसर कितना हो जाएगा? बीस हजार करोड़, जिसके तहत संसद के दोनों सदनों के लिए ज़्यादा सदस्यों की क्षमता वाली नई इमारतें बनाई जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है अपना, ब्रिटेन ने हाल ही में अक्टूबर या इससे पहले खत्म हो रहे चिकित्सक और स्वास्थ्यकर्मी का वीज़ा कितने साल के लिए बढ़ाने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा एक साल के लिए बढ़ाने की घोषणा की है, बिना चार्ज के बढ़ाने के लिए घोषणा की है। सरकार के इस निर्णय में ब्रिटेन से बड़ी संख्या में कार्यरत भारतीयों और अन्य देशों के स्वास्थ्यकर्मी भी होंगे, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, क्वेश्चन नंबर एट है, संयुक्त राष्ट्र संघ में किस वर्ष भारत के परमानेंट प्रतिनिधि नियुक्त किए गए सैयद अकबरुद्दीन पर अब रिटायर हो गए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2016। 2016 भारत के परमानेंट प्रतिनिधि नियुक्त किए गए सैयद अकबरुद्दीन अब रिटायर हो गए हैं, तो 2016 में वो नियुक्त किए गए थे परमानेंट के रूप में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में। तो विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के तौर पर उन्होंने ट्विटर पर डिप्लोमेसी को नई धार दी है, ठीक है ना, डिप्लोमेसी को नई धार दी है। क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व श्रमिक दिवस मनाया जाता है। एक मई को विश्व भर में विश्व श्रमिक दिवस या फिर अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस या फिर मई दिवस मनाया जाता है। इस दिवस की शुरुआत एक मई अट्ठारह सौ छियासी, एक मई अट्ठारह सौ छियासी से हुई थी, जब अमेरिका की मजदूर यूनियनों ने काम का समय आठ घंटे से ज़्यादा न रखे जाने के लिए हड़ताल की थी, एक मई अठारह सौ छियासी से, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है अपना, भारतीय सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता ऋषि कपूर का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो फ्रेंड्स का सही आंसर हो जाएगा सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया। कहाँ पे हुआ है? तो मुंबई में हुआ है। उन्हें ल्यूकेमिया यानी ब्लड कैंसर था। ल्यूकेमिया कहने का मतलब ब्लड कैंसर था। उनके निधन पर अमिताभ बच्चन और बॉलीवुड और खेलों की महान हस्तियों ने शोक व्यक्त किया है, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो चलिए आज का आपका क्वेश्चन देख लेते हैं, जो आपके लिए क्वेश्चन है टुडे योर क्वेश्चन। अब भारत देश में आदेशानुसार लॉकडाउन को चार मई से कितने सप्ताह के लिए बढ़ा दिया गया है? ऑप्शन ए में है दो सप्ताह, ऑप्शन बी में है एक सप्ताह, ऑप्शन सी में है दो तीन सप्ताह और ऑप्शन डी में है एक महीना। इसका राइट आंसर क्या होगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इसका डिस्कस कल वाली वीडियो में कर लेंगे। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका तो लाइक का पैसा लगता नहीं है, और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, इसका आंसर बता दीजिएगा ताकि मैं कल इसका डिस्कस करवा सकूं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं कल वाली वीडियो में। तो बाय बाय, टेक केयर।